ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा।
कार्तिक मास हमारे धर्म में ये आठवां हिंदी वर्ष में महीना होता है और इस मास को हम damodar मास कहते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित इस मास में ऐसा कहा जाता है कि जो भी पुण्य कर्म आप करते हैं उसका फल आपको बहुत शीघ्र मिलता है। दोस्तों, कार्तिक मास में भगवान श्री हरि विष्णु की उपासना हम करते हैं, माता लक्ष्मी की उपासना करते हैं और इस मास में भगवान शिव और कार्तिकेय भगवान की उपासना करने से भी विशेष पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इस कार्तिक मास में, जो कार्तिक का ये पवित्र मास है, इसमें बहुत सारे धर्म कर्म के काम हमें करने चाहिए और एक काम जो हम अगर कुछ और नहीं कर पाते हैं किन्हीं भी कारणवश, अगर हम बहुत पूजा पाठ नहीं कर पाते हैं, हमारे पास समय नहीं है, तो ऐसे में कुछ ऐसी चीजें जिनका दान अगर हम कार्तिक मास में करते हैं दोस्तों, यकीन मानिए आपके जीवन से जो आर्थिक समस्याएं हैं, जो मानसिक परेशानियां हैं, किसी भी प्रकार का कष्ट है, वो भगवान श्री हरि विष्णु, माता लक्ष्मी, भगवान शंकर की कृपा से अति शीघ्र समाप्त हो जाते हैं। तो पूरी श्रद्धा और पूरे भाव के साथ में आपको इन दानों को करना चाहिए। तो कार्तिक मास में जो पहला दान है दोस्तों, वो आपको क्या करना चाहिए? कार्तिक मास में पहला दान जो सबसे फलकारी होता है वो होता है दीप दान। इस महीने में ऐसा बताया गया है कि ये दीप दान का मास है और इस मास में आप सर्वप्रथम तो भगवान श्री हरि विष्णु के निमित्त दीपदान करें, दूसरा दीपदान आप माता लक्ष्मी के निमित्त करें। इस मास में अगर नदियों में हम दीप प्रवाहित करते हैं, दीपदान करते हैं, ऐसा बताया जाता है कि इससे मोक्ष की प्राप्ति होती है, जीवन की हर प्रकार की समस्याएं हमारी समाप्त हो जाती है। दोस्तों, आगे के दान मैं बताऊं उससे पहले मैं बता दूं कि इस तरह के बहुत सारे वीडियोस मैं आपके साथ हर रोज शेयर करती हूं। तो चैनल पर अगर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारी आपको भी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। दोस्तों, कार्तिक मास में किया जाने वाला दूसरा दान जो है वो बहुत ही फलकारी होगा आपके जीवन के लिए अगर आप करते हैं। आंवले का दान। कार्तिक मास में अगर देखिए आंवला वृक्ष जो है आप घर लाते हैं, उसको सिंचित करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, सेवा करते हैं, इससे असीम पुण्य फलों की, अक्षय पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। कार्तिक मास में अगर जो आंवले का फल होता है, देखिए ये सीजन होता है, इस समय अगर आप आंवले का दान करते हैं तो आपकी सभी मनोकामनाएं भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से पूर्ण हो जाती है। आंवला को अमृत फल कहा जाता है इस धरती का, और ऐसा माना जाता है कि उसकी सेवा से भी आपको बहुत असीम पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। आपको दान करना चाहिए, आपको कार्तिक मास में सेवन भी करना चाहिए आंवले के फल का। ये आपके लिए भी, स्वास्थ्य के लिहाज से भी बहुत उत्तम होता है। तो दूसरा आंवले का दान कार्तिक मास में आप जरूर कीजिए। देखिए, अब जैसा मैंने पहले कहा था कि बहुत छोटे सरल से उपाय मैं बताने जा रही हूँ। दान ये जो है ये आप करेंगे, आसानी से कर सकते हो और कोई भी व्यक्ति कर सकता है। ऐसा नहीं है कि घर में जो बुजुर्ग हैं, जो पूजा पाठ करती हैं, चाहे वो माँ हो या आपके पिताजी हो, वही करें। कोई भी व्यक्ति इस दान को, इन छोटे-छोटे कर्मों को कर सकता है। तीसरा दान दोस्तों, कार्तिक के मास में ऊनी वस्त्रों का अगर आप दान करते हैं, इससे आपको बहुत आशीर्वाद मिलता है। एक तो उन लोगों का जिनको आपने दान किया है, क्योंकि देखिए अभी जरूरत होती है, ठंड का मौसम हो जाता है और कार्तिक मास में ऊनी वस्त्रों के दान से ऐसा कहा गया है कि आप जो ये पुण्य करते हैं इससे आपके समस्त कष्ट खत्म हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। तो कार्तिक मास में ऊनी वस्त्रों का दान भी आपको जरूर करना चाहिए। चौथा दान दोस्तों, अन्न का दान। कार्तिक मास में अन्न के दान का भी बहुत महत्व बताया गया है। देखिए, दान तो वैसे हम कभी भी करें तो बहुत हमारे जीवन के लिए अच्छा होता है, लेकिन विशेष अवसरों पर, विशेष मासों में, विशेष योगों में अगर हम करते हैं तो उसका पुण्य फल हमें ज्यादा मिलता है। इसीलिए बार-बार इस तरह की जब भी मैं वीडियोस बनाती हूँ तो आपसे कहती हूँ कि इस योग में कीजिए, इस समय कीजिए, इसका पुण्य फल आपको ज्यादा मिलेगा। तो कार्तिक मास में कोई समय नहीं है, पूरे मास में जब आपकी इच्छा हो इन दानों को आप कीजिए। तो अन्न का दान जो भी जरूरतमंद आपको दिखे उनके यहाँ पर अन्न का दान आप कर सकते हैं। देखिए, जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ ब्राह्मणों को ही अन्न का दान करें, अन्न का दान तो हर किसी को आप कर सकते हैं जिनको जरूरत है उस अन्न की। तो ऐसा दान कार्तिक मास में आपको जरूर करना चाहिए। अब दोस्तों अगला दान, कार्तिक मास में तिल का दान करना बहुत फलकारी होता है और ये भी आपके जीवन में बहुत शुभता लेकर आता है, सौभाग्य की वृद्धि होती है, सुख समृद्धि लेकर आता है। कार्तिक मास में देखिए, पूरे मास में भगवान श्री हरि विष्णु को आपको तिल अर्पित करना चाहिए। आप रोजाना की पूजा कर रहे हैं, आप भगवान विष्णु को तिल जरूर अर्पित करें, भगवान कृष्ण को तिल जरूर अर्पित करें। कार्तिक मास में भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा में तिल बहुत महत्व रखता है और अगर आप रोजाना उनकी पूजा में अर्पित करते हैं तो इस भौतिक जो युग है इसमें हम बहुत तरह के सुख चाहते हैं, भौतिक सुख, उन सभी भौतिक सुखों की हमें प्राप्ति होती है। तो ये जो पांच दान मैंने बताए हैं, देखिए जरूरी नहीं है कि आप बहुत सारे पूजा पाठ के कर्म कर रहे हो, लेकिन ये छोटे-छोटे से दान है। आपने किसी को एक ऊनी वस्त्र दे दिया, आपने किसी को चावल दे दिया, आपने किसी को ऐसी वस्तु तिल दे दिया। देखिए ये छोटे-छोटे जो कर्म है ना, ये जो छोटे-छोटे दान है, आंवले का दान कर दिया, आपके जीवन में बहुत शुभता लेकर आएंगे। तो कार्तिक मास में अगर अन्य कुछ कार्य आप नहीं कर पा रहे हैं, जैसे kartik snan नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको ये वाला काम जरूर कर लेना है। परिवार के सभी सदस्यों से मैं अनुरोध करूंगी कि छोटे-छोटे से दान आपको अपने जीवन की उन्नति तरक्की के लिए करते रहना चाहिए। जरूरतमंदों से जो हमें आशीर्वाद प्राप्त होता है उसका कोई मुकाबला नहीं है। किसी भी कर्म जो हम पूजा पाठ में बहुत समय व्यतीत करते हैं उसमें थोड़ा सा एक ये जो हम दान के कर्म कर देना तो उतना ही पुण्य फल हमें प्राप्त होता है। भगवान भी इससे हम पर बहुत प्रसन्न होते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। और शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।